हेलो दोस्तो स्वागत है अब सभी का एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे तो आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि फोटो सोप में पोस्टर डिजाइनिंग या बैनर डिजाइनिंग कैसे की जाती है तो बीना टाइम गवाए चलिए स्टार्ट करते हैं भी क्लिक कर दीजिए तो हम जो है अपना फोटो सोप यहां पर ओपन कर लेते हैं मैंने ओल्रेडि़ फोटो सोप यहां पर रन करके रखा है यहां से मैं क्रियेट नियू में जाऊंगा और यहां पर आप देख सकते हैं मैंने 1080p width और height दोनों लेकर रखा है आप इंच में हैं तो कोई भी size ले सकते हैं यहां से मैं create कर दूंगा तो आप देख सकते हैं यहां पर हमारा page जो है वो load हो चुका है तो सबसे पहले हम background design करेंगे ठीक है दोस्तों तो हम जो है एक color ले लेता है यहां से यहां से solid color लूंगा मैं और एक color choose कर लेंगे हम थोड़ा सा blue कर दोस्तों यह वाला color रखूंगा मैं यहां पर और यहां पर फोटो के लिए यह यहां से polygon टू ले लेंगे यहां पर मैंने six किया हुआ है पहले से ही आप देख सकते हैं आपका अगर कम आता है तो three या five या कुछ भी कर सकते हैं आपको जैसा ठीक लगे यहां पर मैं ड्रो कर दूंगा शीप के साथ आप देख सकते हैं यह वाइट मैंने कल लिया है यहां पर जिसको मैं कॉंट्रोल के साथ यह से ड्रेक कर सकता है और यहां से यह से किच के है ऐसा बना देंगे हम कुछ यहां पर आप देख सकते हैं इसको मैं यहां पर लगाऊंगा थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं यहां पर लेता है यह फोटो के लिए रखा है हमने कि इतना इनफ है एक और ड्रो करेंगे हम यहां पर पोलीगोन पर क्लिक करूंगा और यहां पर स्टॉक ले लूंगा यह वाला कलर और यहां से फिल्ड कलर जो है वह मैंन कर दूंगा क्यूंकि हम इसी बोडर ही चाहिए फिर से मैं यहां से मैं इसको यह वाला लूप देदूंगा वापस से आप देख सकते हैं और बोडर का साइज जो है मैं यहां से छोटा बोड़ा कर सकता हूं यह 3 पिक्सल है मैं यहां से ऐसे क्लिक करकर देख लेथ हूं मैं अच्छा लग रहा है तो यहां पर मैं क्या करूंगह इसको सीलेक करूंगा और शौक कला कर देते हैं आधा है यहां पर मैं इसको लूग कर दो इने वाला और इसको यहां पर सेट करेंगे इसको थोड़ा सा रोटेट कर देते हैं ऐसे तो यह जो है ऐसे उपर की तरफ रहेगा यहां पर आप देख सकते हैं थोड़ा सा इसको में नीचे कर देता हूं आइसे तो यहां पर मैं अब क्या करूंगा इसको कॉंट्रोल जे कर दूँगा ठीक है डूब्लीकेट बना दूँगा और यहां पर मैं इसको हाइड कर देता हूं सब्सक्राइब यहां पर मैं इसको नीचे ले लूँगा ऐसे ठीक है तो यह नीचे की अच्छा लग रहा है यहां पर लेते हैं और यहां पर ले लेते हैं ठीक है तो आप देख सकते हैं यह जो है यहां से नीचे है और यह वाला उपर है यहां से मैं दोनों पॉलिगोन को सिल्क करूंगा ऐसे और साइज है यहां पर टू राग देख सकते हैं और इसकी साइज भी है मैं टू कर दोंगा ठीक है थोड़ा सा पतला रहेगा तो थोड़ा अच्छा लगेगा कॉंट्रोल डी प्रेस करूंगा मैं आप देख सकते हैं लाइन बहुत ही पतली कर दी है मैंने तो इसी का इक कॉंट्रोल जे कोपी लूँगा मैं यहां पर नीचे लूँगा थोड़ा सा इसको मैं छोटा कर देता हूं है कि यहां पर रकत act है कि कने पूरा रौंड हो चुका है कि इसको मैं क्या करोंगा डीलेड कर दूंगे और नाय वाला ही worker can और साइज जो है टू ही रखी है मैंने तो मैं उपर ही बनाऊंगा यहां पर कुछ इस तरीके से बना दूँगा ऐसे और साइज जो है थ्री कर देता हूं यहां पर थोड़ा सा जूम करेंगे हम आना यह वाला इसका बड़ता है तो इसी में हो गयां परहुआ है टूर्फ यहां मैं न्यू लेयर लेकिक करूंगा ठीक bats ६श्त पॉलिकंट्रों किया और यहां से इसको मैं कॉंट्रोल क्रेस करके इसे सेट कर दूँगा और यह वाला ऐसे कित लूँगा ठीक है आप देख सकते हैं हमारा लोग कुछ इस तरीके से आ रहा है है क्या थोड़ा सा बड़ा लग रहा है इसको मैं चुटा करके देखता हूं थोड़ा सा थीक लग रहा है मैं इसको ऊपर करूंगा और को कहा है तो यह कुछ इस तरीके से रहेगा और एक और बनाएंगे हम यहाँ पर कि इसका मैं साइज कि त्री ही रखूंगा चलेगा यहाँ पर कलर जो है हम ब्लेक कर लेते हैं यह वाला ब्लेक है ठीक है यहां से इसके में सीप के साथ है यह वाला हो गया ठीक है यहीं पर चाहिए था मुझे यहां पर मैं सीलेक करूंगा यहां पर जूम कर लेता हूं खोड़ा को इसको को भी राउंड कर देते हैं अब देख सकते हैं कि ऐसा लूग आ रहा है हमारा पॉस्टर का भी और एक हो ले लूंगा मैं यहां पर यहां से लूंगा स्टॉक जो है वो नवन कर देता हूं और कलर जो है यहां से यह वाला पिकप कर लेता हूं आप अगर थोड़ा सा कलर चेंजिस करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं मैं यहां पर दूसरा एक ले लेता हूं ऐसे शीप के साथ लूंगा कर देता हूं वापस ही यहां पर मेरे से पहले वाला पॉलीकॉन सेलेक्ट हो गया है जो उसी का जो है वो को भी ले लेगा ठीक है सेटिंग इसको मूँ कर लेंगे उपर के लार तूल चेंज कर लेगा है कर दो सकते हैं यहां पर कुछ इसा लूप जो है मारा आ रहा है यहां पर तो दोस्ता आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से लूप आ रहा है हमरा तो सब से पहले हम क्या करेंगे यहां पर इसका जो है एक कोबी ले लेते हैं लॉक किया हुआ है हम इसको अनलोग कर देते हैं कंट्रूल जे प्रेस करूँगा मैं यहां दे और इसको उठा के इसे कर दो इसका कलर जो है यहां पर डबल क्लिक करों और कुछ ऐसा रखेंगे तोड़ा सा तोड़ा सा लाइट ही रखेंगे हैं ऐसे यहां पर मैं इसको ड्रॉप साड़ों दे दूँगा और ओपसीटी हल्का सा रखेंगे तोडिफरेंट डीके रखेंगे यहां पर मैं इसको सिलेक करके ऐसे कोपी कल दूँगा और सेम यहां पर रखेंगे और इसकी ओपसीटी जो है मैं यहां से कम कर दूँगा को चीज तरीके से आभी भी ज्यादत लग रहा है थोड़ा सा और कम दुद्द कर दो अधिक है दोस्तों तो आप देख सकते हैं मैंने यहां पर इसको कोपी कर लिया है इसको मैं एक और कोपी बनाऊंगा यहां पर यहां से छोटा कर लूँगा थोड़ा साथ के साथ कंट्रल-जैर कीना सिप के करूंगा कि यहां पर कुछ ऐसे रखनेंगा और इस तक का ओपेसिटी जो है वह फिव्टी कर दोंगा कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से लूप आ रहा है हमारे पोस्टर का यहां पर मैं जो है एक और लियर ले लेता हूं और गेडियन टूल जो है वह ले लेंगे कि यहां पर और कलर जहां ब्लेक रखेंगे हम और यहां पर जो है मैं इसको ऐसे प्रेंट कर दूंगा ठीक है दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर पूरा कलर खो रहा है तो मैं यहां पर जाओंगा और अब देख सकते हैं आप कलर चूज कर लिए यहां पर मैं इसको कि मॉल्टिप्लाय कर दूंगा और इसको नीचे ले लूंगा ऐसे तो अब और देख सकते हैं कुछ इस तरीके से लोग आएगा यहां पर मैं इसको ब्लेंड ओप्साल में मॉल्टिप्लाय किया है और यहां है कुछ इसा रखेंगे काम कर देंगे और ब्रस टूले लेता हूं मैं एक न्यू लेयल होंगा यहां पर मैं ब्रस को थोड़ा सा बड़ा कर दूंगा वाइट कलर लिया है मैंने यहां पर पैन कर दूंगा ऐसे कंट्रोल जेड करता हूं वापस तो यहां पर मैं ऐसे पेंट कर दूंगा इसको ज्यादा नहीं बस थोड़ा सा और इसको जो है मैं नीचे लिए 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 इस तरीके से कुछ और इसके ओपर सीटी जो है हम कम कर देंगे महुती काम कर देंगे मैं ऐसे इसको फोड़ा सा एक्जेस कर लोगा ठीक है और इसको जो है इसको मैं थोड़ा सा ब्लर दोंगा फिल्टर ब्लर और चीनिये से ब्लर यहां पर मैं थोड़ा सा इसको ब्लर कर दोफ़ा हों कि और फोकी तो यहांब पर जो है हो जुक है तो आप देख सकते हैं दोस्ता यहां पर यह दिख रहा है दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर यह जो कलर हमने किया है उसका लूब थोड़ा सा ओकॉड आ रहा है यह वाला इसको में पर पूड़ा हुआ अब यह बाद में अच्छे लगेगा यहां पर इतना जो है अच्छा नहीं लग रहा है यह जैसा कुछ हारा है ठीक है दोस्तों अल्मोस्त हमारा बेग्राउंड जो है वो डन हो चुका है तो यहां पर हम अटेक्स एड़ करेंगे और इमेज एड़ करेंगे और सबसे पहले आपको जिस चीज के बारे में बनन है पोस्टर आपको वो लिखे यहां पर मैं जो है रेकिलर कर देता हूं आप देख सकते हैं यहां पर मैंने न्यू लिखा है और यहां पर मैं इसको कोपी कर लूँगा एक और दो को टीक है यहां पर मैं लिखूंगा कर सब्सक्राइब और नीचे जो है एंटर कर दूँगा मैं नीचे जो है वहाँ पर लिख दूँगा मैं सेल ठीक है दोस्तों तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका जो है मैं फेशन को सिलेक करूँगा और यहां से मैं बॉल्ट कर दूँगा और इसका कलर जो है यहां से यह वाला पीकप कर रहा है हमारा थोड़ी सी जो है को टो के बीच में ऐसे बड़ने चक्राइब और ऐसे तीलो को यहां पर आप देख सकते हैं यह उपर दी हुए यहां पर लोगा पुर तो यहां पर जो है हमारा कुछ लुक इस तरीके से आ रहा है यहां पर मैं ओफर्स दे दूँगा यहां पर लिखूंगा अब टू ठीक है इसका साइज है मैं कम कर लेता हूं यहां से कर लेता हूं यह भी बहुत ज्यादा है और टीव कर लेता हूं ठीक है इतना चलेगा तो इसको जो है मैं कोपी कर लेता हूं वापस से यहीं वाला है औरहां पर डबल क्लिक करओंगा शिक्श्टीव फाइव करतुमाइब享 टीक है मैं डीसकांट देना और यह वाला जो है डीसकांटौन प्लाट जो वैल्यू है इसको हाईलेट यंग तो imperfect कर दूंगा यह वाला तो यहां पे इस तरीके से आ रहा है यहां यहां मैं जो है एक और टैक्स लिख देदा हूं इसको मैं ऐसे सीलक करूंगा इसके साइज है 20 तो इतना ठीक लग रहा है इसको जो मैं उपर ले जाते हुआ ऐसे ठीक है और यहां पर जो है मैं मोबाइल नंबर डाल दूँगा यहां पर प्लॉस 91 और आपका जो भी मोबाइल नंबर है आप डाल दीजिए यहां पर कि मैं कुछ भी डाल देता हुँ यहां तू त्री पॉर फाव दिए नाइन टें ठीक है और इसका में कोपी कर लेंगा ऐसे यहां पर लिखूंगा यहां पर लिखूंगा लेपसाइट www.yoursite.com ठीक है तो इसको जो है हमें स्मॉल में रखना है वापत से में कैप्सलों बंद कर देता हूँ www.yoursite.com ठीक है तो आप देख सकते हैं यहां पर जो है मैंने यह लिख दिया है इन टीनों को अभी मैं सीलेक कर लेता हूं यहां दे और इसको भी ऐसे अलाइंग कर लूँगा सबी टैक्स को सीलेक कर लूँगा यहां तब और इसको जो है एक ही लाइन में रखना है हमें ऐसे ठीक है दोस्तों इसका आप धियान रखे कि यह साइट अलाइंग होना चाहिए बुरा तो थोड़ी सी जगा बढ़ा देते हैं ऐसे तो आप देख सकते हैं हमारा कोस्टर ज जो है हम थोड़ा सा थोटा कर लेंगे यहां पर 15 रख देते हैं ठीक है और इसको जो है थोड़ा सा हाइलेट कर देते हैं यहां पर मैं क्लिक करूंगा इसको ब्लेक कर देंगी ऐसे ब्लेक तो अभी यह दीख रहा नहीं दीख रहा है ठीक है तो यहां पर मैं क्या करूंग एक इसका बेग्राउंड एड कर लूँगा और यहां पे जो है रेटेंगल टूल लेंगे फिल कलर तो यही एक ही कलर यूज कर दूँगा तो यही वाला रखेंगे यहां पे मैं एससे ड्रोग कर दूँगा इस तरीके से त्रीके से ठीक है दोस्ता है अब यहां से यहां सक्क्राइश कर लता हूं वापूल अव्यू अब नहीं छिप्ग कर देता हूं वापन कर देता हूं आद हिसे मोय già दीच में अश्यजिप कर लगा टो इतना ध् роликов हो चुका है तो यहां पे हमारा जो है लोगो आएगा हो मैं डिसाइन कर देता हूं तो सबसे पहले मैं यह वाला टूल लूँगा रेक्टेंगल टूल तो आप अपना अलोगों लगा सकते हैं यहां पर यहांसे मैं सीब के साथ इससे ड्रोव कर दूँगे और वापस दे हैं कैंसल करता हूं तूल चेंज करके तूसरे उलियर में जांगे यहां ते आँगा एक दो रेक्टेंगल लूँगा यहां से मैं कलर नॉन कर देंगे अ कर दो कर ला हूं यहां पर जो है मैं इसी को कोपी कर लेता हूं तो कॉंट्रोल जे क्योंकि साइज में वापस है वही साइज नहीं बना पाहूं आ तो यहां पर मैं से कट कर दूँगा यहांप लूनगा कैसा लग रहा है यहां पर टेक्स एड़ कर देते हैं आप अपना जो भी कंपनी का लोगो का नेम है वो लिख दे मैं यहां पर लोगो लिख जाता हूं इसको शीलक करूंगा और यहां पर रेगुलर से बोल कर दूगा और इसको यहां पर जासे सेट कर दोगा ठीक है और यहां पर आप कुछ भी टेक्ट लाइन दे सकते हैं बेस्ट मुझे जड़ा इंगलीज आते नहीं है तो मैं कुछ भी लिख देता हूं बेस्ट कि सेलिंग को को कि इस यहीं टेक्ट लाइन में वहां वापस कर दोंगा यहां से दोनों को मैं सीलक कर लेता हूं और बोल्ट जो है वो कर दोंगा कि छोटा वाल ठीक है और इसकी यहां बहुत ज्यादा है कि यहां पर कुछ भी लिख सकते हैं मैंने वस ऐसे ही डाल दिया है इसकी इसकी तो आप देख सकते हैं हमारा पॉस्टर जहें अलमास्ट डेन हो चुका यहां पर तो अब मैं क्या करूंगा इसको शीलक करूंगे यहां पर और हमने जो इमेज डाउनलॉड की है यहां से डाउनलोड में चला जाता हूंगे तो इंटरनेट डाउनलोड में रहा है मैं विल्डो जी प्रेस करूँगा फाइल में चला जाओंगा हमारे डाउनलोड और यह लाच डाउनलोड जो है मैं यहाँ पर इंपर्ट कर लेता हम तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है इमेज आ चुके है हमारे इसको मैं क्रिएट क्लिपिंग मास कर दूँगा यहाँ राइट क्लिप करके हैं आप जैसे चाहें आप वैसे सैट कर सकते हैं यहाँ पर मैं कुछ छोटा करूंगा थोड़ा सब्सक्राइब आगी तरफ लग रहा है तो आप देख सकते हैं अगर आपको ऐसे सेट करना है यहाँ ठीक है और यहाँ पर जो यह बच रहे हैं उसके लिए मैं क्या करूंगा एक और ले देता हूं लियर जिसको मीचे डाल देता हूं और वाकस ओपन लेता हैं और यहाँ पर जो है मैं ब्रस्टू लोगा और कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अधार कर दिजिए ठीक है तो आपका जो है जो पिक रखा है वो बीगड़ेना और यहां से मैं और यहां से मैं यहां पर दाल के वाका सुपर ले लेता हूं ठीक है और यहां पर एक कलर लेंगे हम कर देंगे यहां पर में बड़ा करोंगा ऐसे ठीक है इसको जो है हम स्क्रीन ओक्षन देदेंगे कि में नहीं देख रहा है तो मंटी प्लेय या कुछ और करके देख ले दें कुछ अच्छा लग रहा है कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है यहां पर तो मैं नॉर्मल कर दूंगे यहां और इसके उपर सीटी जहार बहुत ही कम कर दूंगे आप देख सकते हैं अगर आपको ऐसे सेट करना है इमेज पाफ ऐसे सेट कर सकता है मैं यहां पर इसको डिलीट कर देता हूँ तो यह भी अच्छा ही लग रहा है अब जूख सकता है यहां पर जो हमारा ब्यूटिफुल फॉस्टर जो है वो डिजाइन हो चुका है अब मैं क्या करूंगा यहां पर तोड़र सा और इसको लोकिंग में अच्छा बना जीज़ा है जू लेयर यहां पर एक डॉट बना होगा ऐसे है चोटा वाला कॉंट्रोल जे करूंगा यहां पर इसको सेलेक्टर जूम कर लेता हूं कि देख सकते हैं यह डॉट जो है कंट्रोल जे करता जाओंगा मैं लोग कंट्रोल जे कंट्रोल जे कंट्रोल जे टूल चेंज हो चुका है हमारा यहां पर टूल वापस से सिलेक्ट करूंगा कंट्रोल जे कंट्रोल जे कंट्रोल जे इतना काफी होगा मैं यहां से सिल्ग करूंगा इप के साथ इसको सेलेक्ट करूंगा और यहां पर अलाइंग कर दोंगा ठीक है इसको भी नीचे लिया हूँगा इसको भी नीचे लिया हूँगा इसे वापस से कंट्रोल जे वापस हमारे चेंज हो चुका है यहां पर कंट्रोल जे कर देता हूँ और शिफ के साथ इसको नीचे लिया था हूँ ठीक है और यहां पर इसको ऐसे सिलेक करके वापस से अलाइं कर दूंगा है को यह जो है हो चुका है इस यह कर दूंगा है कि आप देख सकते हैं यहां पर कुछ ऐसा लुका रहा है हमारा तो हमारा पॉस्टर जो हब डिजाइन हो चुका है आप चाहें तो यहां पे एक और डाल सकते हैं और इसका जो है यह भी और सहीं लग रहा है वैसे तो आई होब दूस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी है कि वीडियो को लाइक किजिए और शेर किजिए और हाँ दूस्तों प्लीज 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 सस्क्राइब किजिए मेरी चैनल को तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में